नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Live Bihar. बड़ी खबर रांची से, जहां पर झारखंड हाईकोर्ट ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री lalu prasad yadav को दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में जमानत दे दी है। जी हां, चारा घोटाले में सजायाफ्ता है lalu prasad yadav, लेकिन फिलहाल अभी दिल्ली एम्स में भर्ती हैं, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। लेकिन दुमका कोषागार मामले से संबंधित केस में उन्होंने जमानत याचिका दायर की थी, जिस पर जस्टिस अपरेश कुमार की कोर्ट ने इस पर सुनवाई करते हुए उन्हें जमानत दे दी है। आपको मालूम होगा कि चार मामलों में सजायाफ्ता थे lalu prasad yadav, जिसमें एक मामला था चाईबासा का, दो मामला था देवघर का, एक मामला था और एक मामला ये दुमका कोषागार से जुड़ा हुआ था। तीन मामलों में उनको पहले ही जमानत मिल चुकी थी, लेकिन इस दुमका कोषागार मामले में लगातार सुनवाई टलती जा रही थी। ऐसे में सात साल की सजा हुई थी दुमका कोषागार से अवैध निकासी के इस मामले में, लेकिन जब आधी सजा पूरी हो गई तो lalu prasad yadav ने जमानत की याचिका दायर की। सुनवाई करते हुए जस्टिस अपरेश कुमार ने उनकी जमानत याचिका स्वीकार कर ली। ऐसे में बहुत जल्द lalu prasad yadav अब जेल से बाहर होंगे। बेल बॉन्ड भरते ही उनका जेल से बाहर आने का रास्ता साफ हो जाएगा। हालांकि अभी वो दिल्ली एम्स में अपना इलाज करा रहे हैं, लेकिन अब जब ये खबर आई है कि lalu prasad yadav बहुत जल्द जेल से बाहर आएंगे, उसके बाद अब lalu prasad yadav के परिवार ने भी ट्वीट किया है, आरजेडी ने भी ट्वीट किया है। हम चाहते हैं कि आप उनका ट्वीट देखें और क्या कुछ कह रहे हैं हम आपको ये बताने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे पहला जो ट्वीट है वो lalu prasad yadav की बेटी रोहिणी आचार्य का आया है। रोहिणी आचार्य लिखती हैं, मेरा रमजान और नवरात्र सफल हुआ, आज मुझे ऊपर वाले के तरफ से ईदी मिल गई, हैशटैग शेर लालू आया। उसके बाद उनकी एक और बेटी राजलक्ष्मी यादव, वो भी ट्वीट करती हैं, वो लिखती हैं welcome शेर ए हिंदुस्तान, हैशटैग शेर लालू आया। और इसे तमाम जो ट्वीट है वो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। आरजेडी ने भी अपने ट्विटर हैंडल से, जो आधिकारिक उसका ट्विटर हैंडल है, उससे ट्वीट किया। सबसे पहला ट्वीट वो ये करता है कि आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री lalu prasad yadav जी को जमानत मिली, लेकिन उसके कुछ समय बाद ही, आधे घंटे बाद एक और ट्वीट आरजेडी ने किया है और इसमें वो समर्थकों से, कार्यकर्ताओं से अनुरोध कर रहा है कि कृपया आप लोग घरों में ही रहें, कोरोना महामारी के प्रोटोकॉल का पालन करें। इसमें वह लिखते हैं, सम्मानित शुभचिंतकों, समर्थकों और कार्यकर्ताओं से करबद्ध प्रार्थना है कि सभी कोरोना महामारी के प्रोटोकॉल का पालन करते हुए अपने घरों में ही रहें। किसी प्रकार का कोई भी जश्न नहीं मन-, मनाए। ऐसे तमाम जो अब सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि lalu prasad yadav की तस्वीरें वायरल होने लगी हैं। lalu prasad yadav के संबंध में जो आरजेडी कार्यकर्ता हैं वो अपनी खुशी सोशल मीडिया पर ही दिखा रहे हैं, क्योंकि आरजेडी ने खुद अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट किया है कि कोरोना महामारी के कारण खुशियां अपने घर में मनाएं, सड़कों पर ना उतरे, भीड़ इकट्ठा ना करें, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग बेहद जरूरी है। बिहार में कोरोना का फैलाव काफ़ी ज़्यादा इधर बढ़ा है और लेकिन सबसे बड़ी खबर अभी आरजेडी के लिए, tejashwi yadav के लिए, उनके परिवार के लिए, आरजेडी कार्यकर्ताओं के लिए कि lalu prasad yadav लंबे समय से अभी तक, अ, भ-, जेल में बंद थे। हालांकि, अ, स्वास्थ्य खराब होने की वजह से वो अस्पतालों में थे, लेकिन अब वो बहुत जल्द अपने परिवार के बीच होंगे। उनकी बड़ी बेटी मीसा भारती ने भी इस पर बयान दिया है कि वो बहुत जल्द दिल्ली एम्स जाकर पिता से मुलाकात करेंगे और वो उम्मीद जता रही हैं कि बहुत जल्द lalu prasad yadav अपने परिवार के बीच होंगे। स्वास्थ्य कारणों का कई बार हवाला भी दिया जा चुका है, किडनी में समस्या की बात भी कही गई है lalu prasad yadav की। ऐसे में lalu prasad yadav को लेकर तमाम कई बार खबरें चली कि बहुत क्या lalu prasad yadav जेल से बाहर आएंगे, लेकिन जब अब की जमानत मिल चुकी है तो बेल बॉन्ड भरने के बाद lalu prasad yadav बहुत जल्द अपने परिवार के बीच होंगे। हालांकि अभी भी वो दिल्ली एम्स में अपना इलाज करा रहे हैं और उनका स्वास्थ्य जो है अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है। ऐसे में बिहार बहुत जल्द आएंगे ये उम्मीद लगाना थोड़ा कठिन है, क्योंकि कोरोना के कारण और भी ज़्यादा थोड़ी देरी अवश्य हो सकती है। लेकिन आरजेडी कार्यकर्ताओं के साथ lalu prasad याद-, yadav के परिवार में खुशियां लौटते नजर आ रही हैं। फिलहाल tejashwi yadav राज्यपाल की अध्यक्षता में जो सर्वदलीय मीटिंग है उसमें शामिल हुए हैं। अब जब ला-, tejashwi yadav मीटिंग से बाहर आएंगे उसके बाद क्या कुछ कह रहे हैं इसी पर सबकी नज-, नजरें टिकी हुई हैं और साथ ही राबड़ी देवी भी इस पर क्या कुछ टिप्पणी करती हैं इसी का इंतजार सभी को है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।